नमस्ते गाईज, राजे शेव और नमस्ते टेक और इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप अपने रेड्मी ये शाउमी फोन में सिस्टम फॉंट जो है उसे चेंज कर सकते हैं steps actually बहुत ही simple और straightforward है लेकिन सिरिफ एक ही catch है आपका जो शाउमी का smartphone है वो इंडिया रीजन में सेट होना चाहिए तो अगर आप यूरोप में रहते हैं या basically आपके शाउमी या रेड्मी smartphone का जो रीजन है वो इंडिया सेट नहीं किया हुआ है तो आप इस feature को use नहीं कर पाएंगे रीजन चेंज करना काफी simple है अब settings में जाके region search करिए उसके बाद जो system का region setting है उसे change करके इंडिया कर दीजेगा जो भी हो बाहर का जो भी दूसरा region हो बस उसे change करके इंडिया कर दीजेगा इसी क्या होगा कि जो system phone change करने की functionality है वो आपके Redmi phone में आ जाएगी पर यह ध्यान में रखिएगा कि इससे हो सकता है कि कुछ-कुछ applications में आपको फिर ads भी दिखे और कुछ-कुछ system apps की behavior change हो जाए अब मैं आपको दिखाता हूँ steps system phone change करने का अपने रेड्मी यह शामी फोन में इसके लिए आपको जो थीम सब्सक्राइब उसमें जाना होगा यह application pre-loaded आती है MIUI 11 में यहाँ पर नीचे देख सकते हैं बहुत सारे tabs है आपको जो second last tab है जिसमें T करके लिखा हुआ icon है उसे select करना है यह जो tab है यह font change करने के लिए है by default MIUI 11 में Roboto font use होता है Google का लेकिन यहाँ पर आपके पास option है बहुत सारे fonts हैं जो आप select कर सकते हैं और use कर सकते हैं अच्छी बात यह है कि almost all the fonts सबके सब free है किसी के लिए भी आपको पैसे नहीं देने पड़ेंगे तो यहाँ पर मैं यह Mobi Giraffe फॉन जो है इसे डाउनलोड करता हूँ डाउनलोड करने के बाद आप नीचे देख सकते हैं अप्लाई का option आ गया है आप इसे टाप करिए लेकिन system font change करने के लिए आपको अपने Redmi phone को reboot करना पड़ेगा उसके लिए reboot option दबा दिए बिना आप system font नहीं change कर सकते हैं MIUI 11 में लेकर इतिक यह बहुत ही छोटा सा कॉंप्रोमाइज है considering के शाओमी नहीं option जो है natively अपने system skin में दिया है आजकल बहुत कम ही ऐसे skins हैं जिसमें आप system font easily change कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं कि reboot के बाद जो मैंने system font change किया था वो apply हो चुका है यही जो change है यह throughout the system है और apps में भी मुझे आप यही system font दिखेगा यह ध्यान में रखेगे कि कुछ fonts जो है फो 3rd party applications के साथ compatibility issue create कर सकते हैं उन्हें ध्यान से यूज़ करिएगा अगर आपने दो-चार fonts डाउनलोड कर लिए या फिर आप बापस जो stock system font है उस पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए themes app ओपन करिएगा जो लास्ट वाला टैब है smiley icon वाला उस पर टैब करके font section में जाईएगा यहां पर जो भी fonts आपने डाउनलोड करके install के अपने MIUI phone में वह आपको दिखाये जाएंगे तो मैंने अभी तो जिराफ font डाउनलोड किया था लेकिन इसके पहले मैंने comic book को भी डाउनलोड करके रखा था अब मेरे पास option है कि मैं चाहूं तो Roboto जो कि default MIUI 11 का font है उस पर जा सकता हूं या फिर comic book font को set कर सकता हूं यहां पर मैं जो default Roboto font है उसे ही set कर देता हूं आप देख सकते हैं कि changes के लिए मेरा जो यहां पर Redmi K20 है वो restart हुआ है और restart के बाद system font जो है वो वापस change होके Roboto पे चला गया है तो I hope दोस्तों इस quick video से आपको clear हो गया होगा कि कैसे आप अपने वीडियो useful लगी हो तो हमारे चैनल पे जरूर सब्सक्राइब करेगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा धन्यवाद